तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2021 में आई मूवी Collar Bomb को। इसकी रेटिंग्स की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये अभी जल्द ही रिलीज हुई है, तो रेटिंग्स ऊपर नीचे हो रही हैं। इस मूवी को मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। तो मूवी की शुरुआत में एक लड़का हिंदुस्तान के राजा मोहम्मद बिन तुगलक की कहानी सुना रहा होता है। तभी वहाँ खड़ा एक आदमी कहता है कि तुगलक हिंदुस्तान का राजा नहीं, दिल्ली का सुल्तान था। जो आदमी है वो उस लड़के का बाप है जिसका नाम मनोज है और उसके बेटे का नाम अक्षत है। बाप बेटे में ऐसे ही बातों को लेकर नोकझोंक चल रही थी। मनोज चाहता था कि वो शहर के बेस्ट स्कूल सेंट जॉर्ज में पढ़े, लेकिन अक्षत अपने पापा से एग्री नहीं कर रहा होता। वो दोनों इस बहस को कंटिन्यू रखते हुए कार से उस स्कूल की ओर जाने लगते हैं। तभी अचानक कार से कुछ टकरा जाता है जिससे कार डिसबैलेंस हो जाती है, पर वो बाल बाल बच जाते हैं। मनोज कार से बाहर निकलकर देखता है तो उनकी कार से एक पंछी टकरा गया था। तभी मनोज की नजर एक जगह पर पड़ती है। उस जगह को देखकर ऐसा लग रहा था कि उसे आग लगाकर जला दिया गया हो। यहाँ हमें थोड़ा सा पता चलता है कि ये जगह मनोज के पास से कुछ रिलेटेड है। अब हमें सेंट जॉर्ज स्कूल को दिखाया जाता है जहाँ एक नेहा नाम की लड़की की बरसी मनाई जा रही थी। वहाँ स्कूल के सभी लोग नेहा को श्रद्धांजलि देने आए हुए थे। स्कूल के हेड ने मनोज को स्पेशली बुलाया था क्योंकि वो एक पुलिस ऑफिसर था जिसने नेहा का मर्डर केस सॉल्व किया था। तब अक्षत को समझ आता है कि जिस स्कूल में मुश्किल से एडमिशन मिलता है वहां उसे आसानी से एडमिशन इसलिए मिल गया क्योंकि स्कूल के हेड की पहचान मनोज से काफी अच्छी थी। अब इस बात से भी अक्षत अपने पापा से बहस करने लगता है। तब उसके पापा समझाते हैं कि जरूरी ये नहीं कि एडमिशन कैसे मिला, जरूरी ये है कि तुम्हें अब इससे बहुत ज्यादा आगे बढ़ना है ताकि मेरे जैसे लोग तुम्हारे पीछे पीछे भागें। उन दोनों में बात चल ही रही होती है तभी वहाँ एक आदमी खड़ा होकर उल्टी सीधी बातें करने लगता है। वो आदमी वहाँ पर पी के आया हुआ था। वो कहता है कि नेहा को इंसाफ सिर्फ मनोज ने ही नहीं दिलाया, बल्कि उस वक्त मैं रतन सिंह भी इंसाफ दिलाने में मौजूद था, लेकिन मनोज हीरो बन गया और मुझे कोई भी पूछने वाला नहीं है। मनोज उसके पास जाता है उसे समझाने के लिए, लेकिन उसने इतनी पी रखी थी कि वो सुन नहीं रहा था। तब वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड उसे घसीट कर ले जाते हैं। ये सब खत्म हो ही गया था तभी वहाँ एक लड़का हाथ में बंदूक लिए आ जाता है और जब वो अपनी जैकेट खोलता है तो उसके गले में Collar Bomb लगा हुआ था, जिसे देखकर वहाँ भगदड़ मच जाती है। अब स्कूल के बाहर पुलिस आ जाती है, लेकिन वो अंदर नहीं जा सकती थी वरना कुछ भी गड़बड़ हो सकती थी, तो वो आयरा फोर्स के आने का वेट कर रहे थे। यहाँ हमें पुलिस ऑफिसर सुमित्रा को दिखाया जाता है जो कि बाहर रहकर इस सिचुएशन को हैंडल करने का ट्राई कर रही थी। अंदर वो बॉम्ब वाला लड़का सभी के फोन्स तोड़ देता है और माइक की तरफ बढ़ता है, पर माइक चल नहीं रहा होता। तभी वो माइक चालू करने को कहता है तो वहाँ एक लेडी टीचर आकर माइक चालू करती है। वहीं बाहर कोई नेता टाइप का आदमी आकर अपनी धौंस जमाने लगता है। आपने ऐसे चिंटू मिंटू नेताओं को आसपास देखा ही होगा जो अपने अगल बगल चार टुन्नू मुन्नू खड़े करके खुद को सरकार समझने लगते हैं और भीड़ को भड़काने का काम करते हैं। ये कुछ वैसा ही नेता था।
अंदर माइक ऑन हो जाता है तो लड़का एक डायरी निकालकर पढ़ने लगता है कि जो बच्चे के माँ बाप हैं वो अपने बच्चों को जिंदा देखना चाहते हैं तो उन्हें खुद को मारना होगा, तभी उनके बच्चे जिंदा रह पाएंगे। अब ये चीज़ सुनकर वहाँ सभी लोग काफ़ी शौक हो जाते हैं कि ये कोई कैसे कर सकता है। मनोज अंदर ही था तो वो लड़के से बातचीत करने का ट्राई करता है तो लड़का अपना नाम बताता है कि उसे अली कहकर बुलाया जाए। तभी पीछे से लेडी टीचर उस पर हमला करने का ट्राई करती है, लेकिन लड़का घबरा कर उन पर गोली चला देता है जो कि टीचर के हाथ पर जाकर लगती है। अब अली बच्चों से अपने ही माँ बाप के ऊपर कालिक पुतवाता है और कहता है कि सिर्फ बड़े लोग ही बाहर जाएंगे और बच्चे यहीं पर रुकेंगे। जो माँ बाप अपने बच्चे को बचाना चाहते हैं वो अपने आप को कुर्बान कर दें, तभी उसका बच्चा छोड़ दिया जाएगा। अब सारे डरे हुए पेरेंट्स बाहर आ जाते हैं तो उन्हें पुलिस वहां से निकाल कर बाहर ले जाती है। अली अब मनोज को अपने पास बुलाता है और उसे एक ब्लूटूथ ईयरफोन देता है। अली उससे कहता है कि तुम्हारे पास सिर्फ साठ मिनट हैं। इस बॉम्ब को डिफ्यूज करने के लिए चार कोड लगते हैं और इस Collar Bomb को खोलना है तो चार बार कोड डालना होगा। जब भी एक कोड डलेगा तो लाइट ग्रीन हो जाएगी, अगर गलत कोड डला तो बॉम्ब फट जाएगा। एक कोड ऑलरेडी डला हुआ है और बाकी तीन डालने हैं। अब तुम्हें तीन छोटे छोटे काम करने होंगे और काम पूरा होने के बाद ही कोड मिलेगा और तब जाकर ये Collar Bomb खुल पाएगा। वो उससे ये भी कहता है कि बाहर जाके तुम किसी को कुछ भी नहीं बताओगे और तुम्हारा बेटा यहीं पर रहेगा। अब मनोज बाहर आ जाता है तो पुलिस उससे पूछती है तो वो नॉर्मली ही बातचीत करता है और कुछ भी नहीं बताता। सुमित्रा को लीड मिलती है कि अली एक बरकत नाम के होटल में काम करता था, तो वो अपने सीनियर से वहां जाकर पूछताछ करने को कहती है तो सीनियर उसे परमिशन दे देता है। सुमित्रा वहां पहुंचती है तो देखती है कि उस होटल में लोगों ने आग लगा दी थी। भीड़ को भड़काने वाला आदमी कोई और नहीं, वो नेता ही था जिसने होटल में आग लगवा दी थी। होटल का मालिक बरकत अब भी होटल के अंदर ही था तो सुमित्रा अपनी जान पर खेलकर अंदर जाती है, उनको बाहर लाके बचा लेती है। वो जैसे ही बाहर आती है वैसे ही भीड़ उनको मारने के लिए उतारू हो जाती है, पर सुमित्रा अपनी गन निकालकर उन सबको पीछे करती है। वो नेता आदमी आकर कहता है कि तुम इसे बचाकर ठीक नहीं कर रही हो, तो सुमित्रा कहती है कि तुम्हें कानून हाथ में लेने की जरूरत नहीं है। अब सारी भीड़ वहां से चली जाती है तो सुमित्रा बरकत से उस लड़के के बारे में पूछती है। बरकत चाचा बताते हैं कि उस लड़के को हमने फूड डिलीवरी करने को रखा हुआ था, दिखने में तो शरीफ था पर हमें नहीं पता था कि वो आतंकी निकलेगा। सुमित्रा को उसके लास्ट डिलीवरी के बारे में पता चलता है कि वो किसी डॉक्टर गुप्ता के यहाँ डिलीवरी करने गया था, फिर उसके बाद से वो वापस नहीं आया। सुमित्रा को अली के सामान से एक पैम्पलेट मिलता है जिसपे एक नंबर लिखा हुआ था। वो उसे डायल करके देखती है तो नंबर मनोज का होता है। सुमित्रा का अब सीधा शक मनोज पर जाता है। अब मनोज एक फैमिली के घर जाता है जिनका बेटा मैथ्यू उसी स्कूल में फंसा हुआ था। वो घर के अंदर जाकर मैथ्यू के मम्मी पापा से मिलता है। मनोज मम्मी को पानी लेने भेज देता है और पापा से कुछ बात करने को कहता है। मम्मी जब पानी लेकर आती है तो देखती है कि मनोज उसके पति को बुरी तरह से पीट रहा था।
मनोज औरत को पकड़ लेता है और कहता है कि मैथ्यू को बचाने का बस यही एक तरीका है, वरना वो मैथ्यू को मार देगा। अब मनोज के पास अली का कॉल आता है। वो कहता है कि औरत से कहे कि वो अपने पति को मार दे, तभी मैथ्यू बच पाएगा। यहाँ हमें पता चलता है कि मैथ्यू का बाप था वो मैथ्यू को हैरास करता था, मतलब उसका बाप एक चाइल्ड अब्यूजर था और वो मैथ्यू के ऊपर हर तरह का हैरेसमेंट करता था। इसीलिए अली उसे मारने को कह रहा था ताकि उसने जो गुनाह किया है उसकी उसे सजा मिल जाए। मनोज उसे एक कांच का टुकड़ा पकड़ाता है और उसे मारने के लिए कहता है। औरत की हिम्मत नहीं हो रही होती है कि वो अपने पति को मार दे, लेकिन उसका पति जो कुकर्म करता था उसके लिए उसे मरना ही था। उसके मरने पर ही Collar Bomb का कोड मिलता, तो औरत कैसे भी करके उसे मार डालती है। अब अली को अगला कोड मिल जाता है और वो उसे डाल देता है, जिससे कि अब सिर्फ दो ही कोड खोलने बचे होते हैं। अली मैथ्यू को नहीं छोड़ता, बल्कि मनोज के बेटे अक्षत को छोड़ देता है। अली अब उसे दूसरा काम सौंपने लगता है, तो मनोज उसे काम करने से मना करता है। तभी अली उसके मोबाइल पर एक वीडियो भेजता है। वीडियो में हम देखते हैं कि मनोज किसी लड़के को गोली से मार रहा था। हम वो वीडियो देखकर मनोज घबरा जाता है। उस वीडियो में कई गहरे राज छुपे हुए थे, जो बाहर आते तो शायद मनोज की काफी बदनामी होती, इसीलिए अब वो अली की बात मान लेता है। मनोज मैथ्यू की माँ से पूछता है कि उसका पति जो मैथ्यू के साथ करता था वो और किस किस को पता है। औरत को इस बारे में कुछ भी नहीं पता होता। तब मनोज उसे अपने साथ जबरदस्ती कार में बैठाकर लेकर चला जाता है। अब हमें रतन सिंह को दिखाया जाता है, जो कि अपनी माँ बाप के साथ रह रहा था। उसके घर में पानी खत्म हो जाता है तो वो ऊपर छत में टंकी चेक करने जाता है। वो पीछे पलट कर देखता है तो वहाँ मनोज मौजूद था। वो उसे भी कार में डालकर चल देता है। मनोज बार बार औरत से पूछ रहा होता है कि और किसको तुम्हारी पति के गलत कामों के बारे में पता था। औरत बताती है कि स्कूल में चेकअप चल रहे थे, तो वहीं पर जो डॉक्टर चेकअप कर रहा था उसी ने मैथ्यू के पीठ पर लगे घाव को देखा था। वो डॉक्टर वही था जिसके बारे में बरगद चाचा ने सुमित्रा को बताया था। अब स्कूल के बाहर आईआरएफ फोर्स आ चुकी थी, तो अब उसका कमांडर वहां की सिचुएशन हैंडल करने लग जाता है। उन्हें खबर मिलती है कि मनोज शायद इन सब में शामिल है, तो पुलिस अब उसकी तलाश करने में लग जाती है। हम देखते हैं कि स्कूल के अंदर सारे बच्चे रो रहे होते हैं। अली उन्हें चुप कराने का ट्राई कर रहा होता है, बट वो नहीं हो रहे होते। तभी वहाँ लेडी टीचर आकर वहाँ के लोकल लैंग्वेज में एक गाना गाना शुरू कर देती है, तो वहाँ सारे बच्चे उनके पास आकर बैठ जाते हैं और एकदम चुप हो जाते हैं। अब आईआरएफ फोर्स के कमांडर सुरंग के रास्ते स्कूल में एंटर करने लग जाते हैं, लेकिन तभी वहां पर जहरीली गैस निकलने लगती है, जिसकी वजह से उन लोगों को बाहर आना पड़ता है। गैस इतनी ज्यादा जहरीली थी कि दो कमांडर मारे जाते हैं। अब सुमित्रा डॉक्टर गुप्ता के क्लिनिक पर पहुंच जाती है, जहां पर मनोज भी मौजूद था। वो देखती है कि डॉक्टर गुप्ता वहां बेरहमी से बंधे हुए थे, तो मनोज कहता है कि जब मैं यहां आया तो ये ऐसे ही बंधे हुए थे। सुमित्रा को मनोज की बात पर यकीन नहीं होता और उसे लगता है कि उसने ही ये किया है। डॉक्टर गुप्ता की हालत एकदम खराब सी हो गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें बहुत मारा गया हो और फिर उन्हें जहर देकर यहीं तड़प कर मरने के लिए छोड़ दिया गया हो। मनोज डॉक्टर गुप्ता से पूछने लगता है कि उसने मैथ्यू के बारे में और किसको बताया था।
डॉक्टर किसी रीटा का नाम लेता है और वो मर जाता है। सुमित्रा मनोज को पकड़ने का ट्राई करती है, पर मनोज उसे वहीं हैंडकफ से बांध कर निकल लेता है। उधर अली एक लड़की को वहां से नीचे फेंक देता है क्योंकि उन लोगों ने स्कूल के अंदर घुसने का ट्राई किया था। अब मनोज औरत को कहीं दूर चले जाने को कह देता है क्योंकि अगर उन दोनों में से किसी एक को भी पुलिस पकड़ लेती तो वो और टास्क नहीं कर पाता, जिसकी वजह से बॉम्ब ब्लास्ट हो सकता था। अब मनोज रतन को लेकर अपना दूसरा टास्क पूरा करने के लिए वहां से निकल जाता है। वहीं हम देखते हैं कि एक माँ ने अपने आप को गोली मार ली थी ताकि उसकी बच्ची स्कूल में से छूट पाए। अपनी बच्ची को बचाने के लिए एक माँ ने अपनी ही कुर्बानी दे दी थी। मनोज को समझ आ गया था कि अली किसी रीटा नाम की लड़की से इंस्ट्रक्शंस ले रहा था, तो वो डायरेक्ट उसी से बात कराने को कहता है। मनोज रीटा से पूछता है कि तुमने डॉक्टर को क्यों मार डाला। तब रीटा बताती है कि उसने भी कई पाप किए थे जिसकी सजा उसको मिल गई है और अब तुम्हारे पापों का प्रायश्चित बाकी है, तो अब तुम अपना दूसरा टास्क जल्दी से पूरा करो वरना बच्चों की जान खतरे में पड़ सकती है। अब मनोज रतन को लेकर एक पुराने सिनेमा हॉल पहुंच जाता है। फिर वो उसको वहीं पड़ी एक सीट पर बांध देता है। वो वहां के हॉल को ऑन करता है तो सामने पर्दे पर रतन के माँ बाप की फुटेजेस चल रही होती है। रीटा कहती है कि रतन अपने माँ बाप को अपने सामने मरते हुए देखेगा और अगर वो वहां से उठा तो वो वीडियो वायरल कर देगी। अब ये टास्क भी पूरा हो चुका था तो अली को कोड मिल जाता है, तो अब सिर्फ एक ही टास्क पूरा करने को बचा हुआ था। अब रीटा उसे अगला और आखिरी टास्क ये देती है कि उसे दोबारा स्कूल जाकर अली को आजाद करना होगा। मनोज कहता है कि ये करना बिल्कुल नामुमकिन है, लेकिन उसे ये तो करना ही था। सुमित्रा को अब एक लड़के की ऑटोप्सी रिपोर्ट मिलती है, तभी उसे मनोज का फोन आ जाता है। मनोज उससे कहता है कि उसे उसकी मदद की जरूरत है, इसीलिए उसको अकेले आकर मिलना होगा, तभी जो स्कूल में हो रहा है वो सब रुक पाएगा। मनोज का बेटा अक्षत पुलिस स्टेशन में ही था, तो वो उसे भी लेकर उसी लोकेशन पर पहुंच जाती है जो जगह हमें स्टार्टिंग में दिखाई गई थी। अक्षत मनोज से कहता है कि मुझे अब सब कुछ पता है, अली ने मुझे वो वीडियो दिखा दिया है। सुमित्रा मनोज को वो ऑटोप्सी रिपोर्ट दिखाती है और पूछती है कि आखिर यहाँ पर हुआ क्या था। तब मनोज कहता है कि इन पहाड़ों में खो जाना नई बात नहीं थी, उसी तरह नेहा भी इन जंगलों में खो गई थी। अगर आपको याद ना हो कि नेहा कौन है तो वो वही लड़की थी जिसका शोक स्कूल में मनाया जा रहा था और उसी के मर्डर केस से सारी चीजें जुड़ी हुई थी। मनोज बताता है कि नेहा को चार दिन तक ढूंढा गया बट वो कहीं भी नहीं मिली। सबने उम्मीद छोड़ दी थी, लेकिन पब्लिक का गुस्सा बढ़ता ही जा रहा था तो उन पर काफी प्रेशर पड़ रहा था। एक रात वो और रतन जंगल में गश्त लगा रहे थे, तभी उन्हें वहां पर एक लड़का दिखाई पड़ता है। वो लड़का उन्हें देखकर भागता है तो वो भी उसके पीछे भागते हैं। वो लड़का उसी घर में जाता है जो घर हमें जला हुआ दिखाया गया था। मनोज उसे पकड़ लेता है और नेहा के बारे में पूछने लगता है। लड़का कहता है कि जमीन के नीचे गहरे नींद में राजकुमारी। मनोज को समझ आता है कि लड़के ने नेहा को जमीन के अंदर गाड़ के मार डाला है। वो उसे गले से उठाकर दीवार की ओर सटाता है, लेकिन तभी एक अनहोनी हो जाती है।
दीवार पे एक कीला बाहर निकला हुआ था जो कि लड़के के अंदर घुस गया और उसकी वहीं पर मौत हो गई। अब मनोज और रतन दोनों को समझ नहीं आ रहा होता कि वो क्या करें। तब मनोज दिमाग लगाता है कि नेहा को मारा तो उसी ने ही था, तो अब इसे ही खूनी बताएंगे, लेकिन वो मरा गलती से था तो वो उसे तो कवर करना ही था। मनोज अपनी गन से उसे शूट कर देता है और रतन को अपनी गन देकर खुद को शूट करने को कहता है ताकि ऐसा लगे कि लड़के ने उसे गन छीनकर उसके ऊपर गोली चलाई तो उसने भी लड़के पर गोली चला दी। अब इस तरह से नेहा का खूनी भी मिल गया था और पब्लिक का गुस्सा भी शांत हो गया था और मनोज उस शहर का हीरो बन गया था क्योंकि उसने ही नेहा के कातिल को धर दबोचा था। मनोज तब बताता है कि नेहा और उसकी फ्रेंड जंगल में गए थे और उसी लड़के ने उनका पीछा किया था और उसकी फोटो देखने पर उसकी फ्रेंड ने उसे बताया भी था कि ये वही लड़का था जिसने नेहा का पीछा किया था। नेहा के पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लिखा था कि उसकी लाश मिलने के दो तीन घंटे पहले ही उसकी मौत हुई थी। नेहा की डेड बॉडी एक कुएं से निकाली गई थी। इसका मतलब जब मनोज केस को सॉल्व करने का ट्राई कर रहा था तब तक नेहा जिंदा थी और फिर वो धीरे धीरे ऐसे ही तड़प तड़प कर मर गई। उसकी ऑटोप्सी रिपोर्ट डॉक्टर गुप्ता ने ही बनाई थी, तो मनोज ने नेहा की रिपोर्ट में हेर बदल करा दी थी ताकि उसकी सारी गलतियां छुप सकें। मनोज को ये भी कंफर्म नहीं था कि उस लड़के ने ही नेहा को मारा था, बट वो उसकी गलती की वजह से मर गया था, तो उसने ही उसी को कातिल बना के सबके सामने रख दिया। और वहीं नेहा तभी जिंदा थी और कुएं के अंदर अपनी मौत का इंतजार कर रही थी। हर किसी का इस केस से कुछ ना कुछ जुड़ाव था ही, तो रीटा उन्हीं के पापों का प्रायश्चित करवा रही थी, जिसमें कि मनोज को भी अपने पापों का प्रायश्चित करना ही था। अब सुमित्रा मनोज से कन्विंस हो जाती है और वो दोनों साथ में ही स्कूल की तरफ जाने लगते हैं। मनोज कहता है कि स्कूल के अंदर जाने का हमारे पास बस एक ही रास्ता है। अगले ही सीन में हम देखते हैं कि मनोज सुमित्रा को गन पॉइंट में रखे होता है और स्कूल के अंदर जाने लगता है। आईआरएफ कमांडर समझ जाता है कि ये दोनों बस नाटक कर रहे हैं। मनोज और सुमित्रा कमांडर से मिलते हैं और उन्हें सारी बातें बताते हैं। उन्हें वो मनोज का वीडियो भी दिखाते हैं। कमांडर उनकी बातों से कन्विंस हो जाता है और उन दोनों को क्लासरूम में जाने देता है। वो दोनों अली के पास पहुंच जाते हैं तो अली सुमित्रा को देखकर घबरा जाता है और पूछता है कि पुलिस को लेकर यहाँ क्यों आ गए। वो मनोज से गन साइड में फेंक देने को कहता है। मनोज ने अली के जैकेट में नोटिस करा था कि उसमें एक कैमरा लगा हुआ है जिससे कि रीटा नजर रखे हुए थी, लेकिन जो कैमरा के सामने रहेगा बस उसी को वो देख पाएगी। मनोज सुमित्रा को अली के पीछे भेज देती है और सुमित्रा उसे एक चिट दिखाती है जिसमें लिखा हुआ था कि वो उसे बचाने आए हुए हैं। अब मनोज का आखिरी टास्क भी पूरा हो चुका था तो वो अली को आखिरी कोड मंगवाने को कहता है। वहीं अब कमांडर भी उस रूम में घुसने का ट्राई करने लगता है। अली जैसे ही आखिरी कोड डालता है वैसे ही Collar Bomb खुल जाता है, लेकिन तभी पीछे से लेडी टीचर बंदूक उठाकर कमांडर और सुमित्रा पर गोली चला देती है। अली डर के मारे बाहर भागता है तो बाहर सारे ऑफिसर उसे आतंकवादी समझकर उसे गोलियों से भून डालते हैं। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो डीटा नाम की लड़की वो लेडी टीचर ही थी। वो अब मनोज से सुमित्रा को Collar Bomb पहनाने को कह देती है। अब यहाँ पर सारे राज खुलना शुरू होते हैं। रीटा मनोज को कहीं ले जाने लगती है और इसी बीच में अपनी कहानी भी बताने लगती है। तब हम देखते हैं कि रीटा अपने बच्चे के साथ रहती थी, लेकिन उसका पति उसके बच्चे को बहुत मारता था।
उसके बच्चे गुना को कोई परेशान करे या कुछ भी करे ये उसे बर्दाश्त नहीं होता था, इसलिए वो अपने पति को ही मार डालती है। अब पति के मर्डर के जुर्म में रीटा को जेल जाना पड़ता है और गुना एकदम अकेला हो जाता है। लोगों का सहारा मिलने के बजाय उसे लोग परेशान करते थे और टॉर्चर करते थे। रीटा जब जेल से छूटती है तो वो अपने बेटे को कोठे पर बैठा पाती है। तब वो अपने बेटे को लेकर नई जिंदगी शुरू करने के लिए एक नए शहर आ जाती है। वो दोनों उसी घर में रहने लगते हैं जो घर हमें पहले दिखाया गया था। उसका बेटा थोड़ा दिमाग से कमजोर था, इसलिए वो ज्यादा कुछ जल्दी समझ नहीं पाता था। तब हम देखते हैं कि जब मनोज गुना को मार रहा था तब उसकी माँ ने ही उसका वीडियो बनाया था। वो उस वक्त कुछ कर तो नहीं सकती थी, इसीलिए उसने ऐसा किया ताकि वो बाद में वीडियो के जरिए उससे बदला ले सके। तभी वो फैसला करती है कि वो हर गलत कर रहे इंसान से बदला लेगी और गलत को सही करेगी। वो अपना नाम बदलकर स्कूल में टीचर बन जाती है और उसने ही मैथ्यू के घाव देखे थे, इसीलिए उसने मैथ्यू के पिता को उसकी पत्नी से ही मरवा दिया था। डॉक्टर गुप्ता ने उसके बेटे की रिपोर्ट चेंज कर दी थी, इसीलिए उसको भी उसने मार डाला था। अली नॉर्मल ही लड़का था, वो आतंकवादी तो शायद नहीं ही था, लेकिन रीटा के जाल में आकर उसने ये सब काम किया था। मनोज कहता है कि जो तुम्हारे बेटे के साथ हुआ वो एक हादसा था, वो किसी के साथ भी हो सकता है। रीटा कहती है कि मेरा बेटा सब लोगों से अलग था और उसका अलग होना ही उसका गुनाह था, जिसकी वजह से वो मारा गया। मनोज कहता है कि नेहा के फ्रेंड ने बयान दिया था कि तुम्हारे बेटे ने ही नेहा का पीछा किया था और उसे कुएं में ढकेल दिया था। रीटा कहती है कि तुमने उसके बयान का यकीन भी कर लिया क्योंकि वो एक अमीर घर की भोली बेटी है और तुम लोग यही देखकर झूठ को भी सच मान लेते हो। अगर तुम सच में हीरो होते तो आज मेरा बेटा और नेहा जिंदा होती। अब रीटा उसे एक जगह पर लेकर जाती है जहां पानी का डैम बना हुआ था। रीटा उससे उसका फोन मांगती है और उसे कहती है कि तुम्हारा आखिरी टास्क ये है कि तुम मुझे गोली मार दो, वरना मैं तुम्हारा ये वीडियो हर जगह फैला दूंगी। मनोज तभी नोटिस करता है कि रीटा का फेस धीरे धीरे चेंज हो रहा था। तब उसे समझ आता है कि उसने अपनी बॉडी में जहर इंजेक्ट कर लिया है। अगर वो उसे मारता है तो वो पानी में जाकर गिरेगी और ये सारा पानी शहर में सप्लाई होता था तो वो पानी जहरीला हो जाता, जिससे कि लोग मारे जाते। रीटा कहती है कि पूरा शहर तो मरेगा ही, लेकिन तुम और रतन तो बचोगे ही अपने शहर को मरते हुए देखने के लिए, जैसे मैंने देखा है अपने बेटे को मरते हुए। अब वो वीडियो को अपलोड में डालकर मोबाइल फेंक देती है और खुद पानी में कूद जाती है। मनोज अपने छुपे राज खुलने से बचाने के बजाय शहर को बचाने का सोचता है और वो तुरंत पानी में कूद कर रीटा को बाहर निकाल लेता है। अब हम सुमित्रा को देखते हैं जिसके गले में बॉम्ब लगा हुआ था। वो खिड़की से कूद कर नीचे छलांग लगा देती है। तभी वहां बॉम्ब स्क्वाड आकर बॉम्ब को चेक करती है तो पता चलता है कि बॉम्ब पूरी तरह से फेक था। अब स्कूल में सारे बच्चे आजाद हो जाते हैं। तब हमें यहाँ असली सच पता चलता है कि नेहा मरी कैसे थी। नेहा जंगल में फोन में बातें कर रही थी, तभी उसकी फ्रेंड वहां आकर देखती है कि वो उसी के बॉयफ्रेंड से बात कर रही थी। इस चक्कर में उन दोनों में छीना झपटी होने लगती है और उसी चक्कर में नेहा कुएं के अंदर गिर जाती है। मतलब नेहा की फ्रेंड की गलती की वजह से इतना सब झमेला पैदा हो गया था। उसने खुद को बचाने के लिए झूठ बोला और सारा इल्जाम फिर रीटा के बेटे पर लग गया, जिसकी वजह से रीटा ने मनोज और बाकी लोगों से बदला लेने की प्लानिंग कर डाली।
फिर हमें सीन दिखाया जाता है कि मनोज को अब जेल हो गई थी क्योंकि सच अब सबके सामने आ गया था और वह वीडियो सब जगह फैल गई थी, जिससे कि पता लग चुका था कि मनोज ने एक बेगुनाह को मारा था। फिर हम देखते हैं कि सुमित्रा और अक्षत मनोज से मिलने आए होते हैं। मनोज और अक्षत दोनों आमने सामने आते हैं और मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, आपने देखा कि झूठ और मिसअंडरस्टैंडिंग एक चीज को कितना घातक बना सकती है। एक किस्सा एक छोटे से बहस से शुरू हुआ जो कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का था और आगे चलकर ये पूरे शहर की मौत बनकर सामने आ गया। अगर मनोज ने अच्छे से अपनी जॉब निभाई होती और पब्लिक प्रेशर में आकर केस को सॉल्व करने की कोशिश ना की होती तो शायद इतना सब कुछ होता ही नहीं। इसमें यहाँ पर यह दिखाया गया है कि जब पुलिस डिपार्टमेंट में कोई गलती हो जाती है तो उसे कैसे छुपाया जाता है, जिसकी वजह से किसी बेकसूर को अपनी कुर्बानी देनी पड़ती है। मनोज ने रीटा के बेटे को उसके पहनावे और हुलिये से उसको खूनी समझ लिया था। वहीं नेहा की फ्रेंड अमीर थी और बड़े स्कूल में पढ़ती थी तो वो उसके झूठ को पकड़ नहीं पाया था। इससे हमें यहाँ दिखाया गया है कि सोसाइटी आपके पहनावे, बोलचाल, रिलीजन, कास्ट सब देखकर जज करती ही है। बात करें Jimmy Shergill की तो इस मूवी में उनकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही रही है, क्योंकि जब भी वो कोई डायलॉग्स ले रहे थे तो ऐसा लग रहा था कि वो डायलॉग्स ही बोल रहे हैं। जो नेचुरलपन होना चाहिए वो कहीं भी आपको नहीं दिखेगा। वहीं आशा नेगी यानी सुमित्रा ने अपने कैरेक्टर को काफी अच्छी तरह से निभाया है। आजकल मूवी में ट्विस्ट और सस्पेंस डालने के लिए टाइम ट्रैवल या पास्ट को बीच बीच में प्रेजेंट में दिखाया जाता है ताकि ऑडियंस को सस्पेंस फील हो, बट इस ट्रिक से अब शायद बोरियत होना शुरू हो गई है। हमें मूवी के आधे में ही पता चल जाता है कि लास्ट में क्या राज खुलने वाले हैं, तो वही चीज इस मूवी में भी हुई है। अगर आप मूवी को देखेंगे तो आपको आधे में ही थोड़ा थोड़ा समझ आने लगेगा कि चल क्या रहा है और फिर आगे चलकर वही चीजें सामने आएंगी जो आपने सोची होंगी। तो ये था एक्सप्लेनेशन Collar Bomb movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप ये भी बता सकते हैं कि मुझे अब अगली कौन सी movie explain करनी चाहिए। और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें। आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।